हेलो इस्टुदेंट्स दिस परी सिंग और आज मैं आप लोगों के लिए हिंदी में वर्ण माला चैप्टर लिए आई हूं आज हम वर्ण माला का अध्यान करेंगे यह चैप्टर आपके सभी एक्जाम्स के लिए जो भी यूपी में एक्जाम्स हो रहे हैं या फिर जिस एक लेकिन अभी से हमें अपनी तयारी अच्छे से करने होगी ताकि हम एक्जाम को क्रेक कर पाएं तो चले शुरू करते हैं आज की गलास लेकिन उससे पहले मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत बुलेगा साथ ही शुरू से लास्ट तक वीडियो को देखिए त वर्ण माला कहा जाता है या फिर वर्णो की क्रमांतर रूप को भी वर्ण माला कहते हैं अब बात करें जिस प्रकार फूल को बनानी में फूलों की माला बनानी में फूलों का प्रेव होता है उसी प्रकार वर्ण माला वर्णों का भी मेहत है चोड़ी छोड़ी द्वनिया स सबसे छोटी मौके किकाई होती है यह कुछ समय पशात अपने आप ही लुपत हो जाती है और यह अप्रमारित होती है वर्ण की बात करें तो यह सबसे छोटी और लिखेते काई होती है यह प्रमारिते काई होती है और वर्णों का खंडन नहीं किया जा सकता है शब्द की बात करें तो वर्नों के सार्थक और उचित मिल को शब्द कहते। वही भाषा की सबसे चोटी और अर्थवानिकाई शब्द है ये कुश्यन रिपीट हुआ है ये कुश्यन श्री आया कहते है वह required Sabbath सबसे चोटी करना चाहिए इसलिए मैं इसको बोल दे रही हूँ आप पैन और पेपर पैन और कॉपी लेके बैठे ताकि आप लोग इसको नोट डाउन कर सके आप लोग इसको नोट डाउन करिए अच्छे से देखिए ताकि आप लोग इसका जो भी जो भी जो भी चैप्टर से आपकी कु लेकिन मुख्य रूप से दो ही लिखे बान जाते हैं तीन तो मॉखेक लिखेत & सांकेतिक होते है लेकिन जो दो मुख्य रूप से बाने जाते हैं आगे दिखें वणो warな है जुटी से चुटी धूनि है जिसकें तुकड या खंड नहीं किये जा सकती है यह में बता चुकी हूं हिंदी भाषा को लिखने के लिए देवनागरी लीपी का प्रयोग किया जाता है जिसका विकास भ्रामी लीपी से हुआ है तो यह तो रही वर्ण माला की बात आगे देखते हैं स्वर और व्यंजन वर्णों को तीन पार्ट्स में डिवाइड गया गय का सचा करेंगे अंग़ी अब श्रहराओं में अरस्वर और उसके साथ है हम आयूगा की क头 करेंगे तो चली शरू करते हैं स्वर स्वर इसका चरण बिना किसी कि सहयता के स्वत अंतरता पूर्वक होता है ह् NP Michael?? चार और कुल स्वर 11 होते है जो मूल स्वर चार है वो I U BDU A BDU A 2 11 सवर EspikasCeStra 7 सवड़ यह बागे जो depressed boy सब्सक्राइब इसे बनता है जैसे A, A, O और O वहीं A और चोटा चोटी A और बड़ा और बड़ी को मिला कि A बनता है वहीं चोटा प्लस चोटी A या बड़ा बड़ी को मिला कि बड़ाई बनता है वहीं आ और बड़ा आ को मिला के जो आ और उ को बड़ा आ और उ को मिला के छोटा ओ बनता है वहीं आ और आ और ओ और उ को मिला के बड़ा ओ बनता है प्लूद स्वर के बात करती है इनको बोलने में स्वांस लंबी खिच जाए या बोलने में दीर्ग स्वर से भी अधिक समय लगे तो इनसंबोधन या जोर से बुलाने में प्रयोग होता है जैसे ओम जब हम ओम को बोलते हैं तो आप लास्ट में देखेंगे ओम मैंने बोला तो जो मा है वो थोड़ा सा लंबा चला जाता है या मैंने राम बोला तो हमीशा राम जो बोलेगी जैसे रा तो रा को बोलने में थोड़ा स्वर जो है वो लंबा चला जाता है तो वो प्लूद स्वर है आयोग भाग की बात करें तो आयो वाग यह ना तो स्वर्ण होते हैं और कहा जाता हैं यह दो होती है एक अनुष्वर्ण S Chili जैसे आईघन कि दो कर दोनि के सिर्थी पर देख CS करते है इसमें अग्रस्वर की ज सरा को बोलते समय जीव के मध्या का हिस्सा काम करता हो मध्ध्यe स्वार का हिसा जैसे औ, जब हम जीव के, जब आप बोल के देखी औ, तो जीव का मध्ध्यe स्वार टोड़ा ऊपर की तरफ होता है, या फिर नीचे की तरफ टोड़ा बेंड होता है, तो आप इस चीज को बोलके भी देख सकते हैं, पश्या मुह को बहुता है तो आप देख सकते हैं जिन स्वारा मुह को बोले में जीव स्वां। नहीं मुए और वख़ने केहा है एक घृठ शर्पको पूर्म मुہ तो आप इसको प्रैक्टिकली करके देखें ताकि आपनों को पता चले आप इसको बोल की देखें ताकि आपनों को पता चले आगे देखते हैं संbhrat यानी closed जिन स्वारों को बोलने के चारण में मूँ लगबग बंध होता है या थोडा सा खुल जाता है जैसे यह बड़ा और एंपार नहीं होता है जैसे आ, आ, ए, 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 तो यह तो थे स्टुडेंस हमारे स्वर जिसको भी हमने आज की क्लास में कंप्लीट किया हुआ है बाकि ऐसे बहुत सारे स्वर होते हैं जैसे कि जो सवर है वैसे मैं बता दी तो जैसे चोटा है तो अर्दुस्वर है मद्दुस्वर है ठीक है बड़ा विवरत है पश्य दीर स्वर है तो यह मेंने मतलब आपक अगर हिस्सा काम करता है देख स्वर के श्रेणी में आता है तो यह तो तेश्वरों से स्वरों के बारे में चर्चा थी आज लेकिन इस्टुडेंट्स जो स्वर है वो आज इसमें कंप्लीट हो गया और जो यह जने है वो हम कल की क्लास में कंप्लीट करेंगी आई-वप आ आया होगा स्वर्चक इससे आपके स्वर्च कर एक भी कोशल में नहीं होगा मैं आपको इसका आश्वाशन देती हूं कि आप ऐसाब कुछ भी नहीं है और जितने भी इसमें जो इंपोर्टेंट फैक्ट से मैंने सभी कम्लीट किये जो इन्पोर्टेंट कोश्चन से बनते तो कोशेट कूछा है कि आ अनोस्वार को किसमें रखेंगे तो आप अनोस्वार को सवर्फ इंजन दोनों में r bombers लां लॉखिंगे ईस तरी के कुशन में आपको अपनी अगली क्लास-में लाओ जो वर्ण वाला है उस से रिलेटेड में सभी कुश्च वर्ण माला से रिलेटेड सभी कुश्च में आपको अगली वाली ख्लास में जरूर दोगी डेफिनिटली दोगी थैंक यू सो मच इस्ट्टेट्स आज के लिए बस इतना ही थैंक यू सो मच बाई